Hello everyone, welcome back to mathon. ये देखो समझते हैं geometry का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रहा है। ये ये क्या कब आया था? SSC CGL TR 1 2014 में पूछा गया था। क्या दिया? In triangle A B C angle A से बी बड़ा है, the altitude to the base divides the vertex C angle C into two parts C1 and C2 with C2 adjacent to BC, then क्या हो जाएगा? ये क्या क्या बोल रहे हो क्या नहीं पता। देखो सर ध्यान, ध्यान लगाता है। देखो क्या दिया हुआ है, angle A greater than angle B is greater than angle A, तो ये बी है तो ये ए ले लेते हैं, तो बी एंगल ग्रेटर दिख रहा है इमेज में, ठीक है बढ़िया। Altitude to the base divides vertex angle C into two parts. अच्छा ठीक है, सी से आप अल्टीट्यूड निकाल रहे हो तो सी क्या करता है सर, दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है सर, सी वन ये और सी टू है, C two is adjacent to B C दिया हुआ है, बढ़िया बात है। तो सर सी वन ये, ये सी टू है। अब बताओ सर क्या हो जाएगा sir, then C one plus C two के वैल्यू क्या हो जाएगा सर, क्या पता, देख लेते हैं, थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो देखो ये 90 डिग्री है तो ये भी 90 डिग्री है अल्टीट्यूड मतलब, तो sir C two plus B बराबर हम लोग लिख सकते हैं sir C one plus A, क्यों? क्योंकि देखो ये 90 डिग्री है, बाकी दोनों का साम 90 डिग्री हो रहा है, यहाँ पे भी बाकी दोनों का साम 90 डिग्री हो रहा है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा sir, C two minus C one, या फिर बोल सकते हो C one minus C two, C one minus C two बराबर बी माइनस ए हो जाएगा सर, बराबर बी माइनस ए, तो सी वन माइनस सी टू बराबर B minus A, option number three is the correct answer. तो इससे बढ़िया क्वेश्चन आपसे नहीं बन सकता, अगर बन पाए तो बताना क्या होता है। अच्छा ये Telegram channel का लिंक है, देखो sscmathon at the rate of join करो, ठीक है। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.